नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, MD Classes पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सभी प्यारे साथी जल्दी से जुड़ जाओ, जल्दी से जुड़ जाइए दोस्तों, जल्दी से जुड़ जाइए, जल्दी से जुड़ जाइए MD Classes पर, जल्दी से आ जाओ मेरे प्यारे साथी। सबको गुड इवनिंग, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, वंदे मातरम, भारत माता की जय। तो गेस पेपर नंबर फोर, मतलब अगर देखा जाए कि पांचवा गेस पेपर नंबर आज लेकर हम आए हुए हैं दोस्तों। सबसे पहले मैं आपको इन्फॉर्म कर देता हूं मेरे प्यारे साथी, हम सारे शिक्षक जितने भी यहाँ पर हम लोग साथी हैं, सब लोग आपके साथ हमेशा खड़े रहेंगे, चाहे आप अच्छे हो चाहे आप बुरे हो, आपके लिए हमेशा तत्पर रहते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। आप किसी भी परिस्थिति में रहोगे हम आपके साथ में हैं। शिक्षक का सम्मान करिए, शिक्षक आपके लिए बहुत मेहनत करता है, तो ये बात आप लोग ध्यान से समझिएगा। बेशक रेलवे ने कुछ गड़बड़ी की है जिससे हमारे धुरंधर साथियों का दिल जरूर टूटा है, लेकिन हम चुप नहीं बैठने वाले हैं, हम खामोश नहीं बैठने वाले हैं। हम अपने एक एक बच्चे को इंसाफ जरूर दिलाएंगे कि आखिर ये गलती कहां पर हुई और हमारे बच्चे परेशान क्यों हैं। तो ये बात बिल्कुल ध्यान मत दीजिएगा कि किसी शिक्षक पर आप कटाक्ष करें, किसी शिक्षक पर कुछ बोले, उनका सम्मान करिए। शिक्षक का खून का एक एक कतरा आपके साथ में, उनकी मेहनत आपके साथ में है, बिल्कुल भी परेशान ना होइए दोस्तों। तो हम लोग सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, डिसाइड कर रहे हैं कि हमारे प्यारे साथियों के लिए या हमारे बच्चों के लिए हमको क्या करना है जो उनके लिए बिल्कुल और बिल्कुल सकारात्मक हो, तो उनके लिए बिल्कुल परेशान ना होइए। प्रोटेस्ट क्या सारी चीजें हम आपके लिए करेंगे दोस्तों, तो बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। बेशक रेलवे ने गड़बड़ी की है, गड़बड़ी ना की होती तो इतने हमारे बच्चे इतने भी कमजोर नहीं कि अच्छे अच्छे नंबर लाने के बाद भी वो बाहर हो जाए। रेलवे में बहुत गड़बड़ी है। कभी होता था कि 2000 वैकेंसी के लिए 2 लाख लोगों को क्वालिफाई करते थे, अब 2 लाख लोगों की वैकेंसी आ गई है तो केवल 2000 लोगों को क्वालिफाई कराए हैं मेरे प्यारे दोस्तों। तो आप समझ सकते हो, रास्ता साफ है, सब कुछ साफ है, देख सकते हो, ठीक है। तो हम लोग इसको काम करने की कोशिश कर रहे हैं कि कुछ अच्छा किया जाएगा, बिल्कुल प्रोटेस्ट किया जाएगा, सब कुछ किया जाएगा। ये रेलवे की ब्लंडर मिस्टेक बहुत बड़ी गलती है। एक ही पोस्ट के लिए, मतलब आठ आठ पोस्ट के लिए एक एक व्यक्ति को ही, एक ही व्यक्ति को जो है, एक ही स्टूडेंट को क्वालिफाई करा लिए, तो ये कहीं ना कहीं गलत बात है, ठीक है। तो परेशान होने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, आप लोग बस थोड़ा धैर्य बनाइए, बेहतर होगा आपके लिए, ठीक है। तो मेरे प्यारे साथी चलते हैं, स्टार्ट करते हैं।
बढ़िया सा सेशन पांचवें दिन का दोस्तों, और पांचवें दिन का सेशन, हाँ बता दे भैया आप लोग के लिए लेखपाल और यूपी कांस्टेबल का कॉम्बो बैच आ चुका है, वो भी संकल्प और सूर्या के नाम से, और दोनों बैच का जो मूल्य है वो बहुत ही कम है, आप देख सकते हो। और मेरे प्यारे साथियों इतना घटाकर लाया गया है यहाँ तक आप जुड़ सकते। चलिए भाई साहब, ये भी बहुत अच्छा प्रश्न है, जरा न्यूमेरिकल है, सॉल्व करके दिखाओ। कह रहा है कि एक ध्वनि तरंग की गति 340 मीटर पर सेकंड है, यदि उसकी तरंग दैर्ध्य 2 सेंटीमीटर है तो तरंग की आवृत्ति क्या होगी? बहुत जबरदस्त क्वेश्चन, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, सभी बच्चा लोग इसका आंसर करेगा। बहुत तगड़े से तैयारी करो, तगड़े से। ग्रुप डी अभी बचा हुआ है और आपको पता है मरता क्या नहीं करता, तो भाई साहब मरता क्या नहीं करता वाला कॉन्सेप्ट लाइए और ग्रुप डी को फोड़ दीजिए, कह दीजिए अब तेरी कमियों के मोहताज नहीं रह गए हैं। बताओ भाई साहब, एक ध्वनि तरंग की गति जो है 340 मीटर पर सेकंड है, मतलब B is equal to क्या होता है मेरे प्यारे साथी, कितना दिया गया है, 340 मीटर पर सेकंड दिया गया है। यदि लेमडा दिया गया है कितना बेटा, 2 सेंटीमीटर दिया गया है। और क्या पता करना है मेरे प्यारे साथियों, तरंग की आवृत्ति पता करनी है, मतलब फ्रीक्वेंसी पता करना है। आंसर बता दो, कितना जबरदस्त आंसर आने वाला है, तो सभी लोग बताएंगे, सभी लोग, सभी लोग 170 हर्ट्ज। चलो भाई साहब कोई बात नहीं है, इसको हम एक एक करके डिसाइड करेंगे। पहली बात तो लेमडा यहां पर गलत दिया गया है, लेमडा दिया गया है कितना दिया गया, 2 सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए क्या करेंगे, 1000 से भाग करेंगे। तो ये भी आपको पता होगा मेरे प्यारे साथियों कि b is equal to क्या होता है, n इंटू लेमडा होता है। n निकालना है तो n बराबर क्या होगा, b अपान लेमडा हो जाएगा। तो बड़ा आसान क्वेश्चन था, किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो अब देख सकते हो मेरे प्यारे साथियों कि n निकालना है, b की वैल्यू कितनी देकर रखी गई है, 340, लेमडा कितना है मेरे प्यारे साथियों, तो लेमडा होगा आपका मेरे प्यारे साथियों कितना हो जाएगा, दो बटा सौ हो जाएगा। क्या हो जाएगा, दो बटा सौ हो जाएगा। अब ये ऊपर जाएगा तो कितना आ जाएगा, टोटल कितना आ जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों, सत्रह हजार हर्ट्ज आ जाएगा। कितना आ जाएगा, सत्रह हजार हर्ट्ज आ जाएगा। ये बात आपको याद रखना। तो बड़ा आसान क्वेश्चन था, यहीं पर बच्चा गलती कर देता है। इकाई को हमेशा मिला लिया करो कि इसमें मीटर पर सेकंड दिया है तो ये सेंटीमीटर में नहीं हो सकता है, या तो सेंटीमीटर में इसको भी बदलो या तो इसको मीटर में बदलो।
इकाई को मैच कराना, इकाई मैच नहीं कराओगे आंसर गलत आ जाएगा और आंसर आप गलत लगा के चले आओगे। यही सब कमियां हैं जो आपको कंपटीशन में बाहर कर देता है। चलो दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। कह रहा है एक विद्युत बल्ब का एक फिलामेंट द्वारा पांच मिनट में 0.8 एम्पियर धारा खींची जाती है, तो परिपथ के माध्यम से प्रवाहित होने वाले विद्युत आवेश की गणना कीजिए। A current of 0.8 ampere is drawn to an electric bulb by a filament in 5 minutes. Find the amount of electric charge following through uh, the circuit. ये भी बहुत जबरदस्त प्रश्न है दोस्तों, इसमें भी आपसे गलती कराने का बहुत बढ़िया चांस दे के रखा है। चलो दोस्तों आइए हम लोग बात करते हैं, बात करते हैं तो जरा जिक्र करते हैं। आई कितना दिया गया है बेटा? आई दिया गया है 0.8 एम्पियर दिया गया है। समय कितना दिया गया है बेटा? समय पांच मिनट दिया गया है। पांच मिनट को सेकंड में बदलने के लिए साठ से गुणा करेंगे तो छह पंचे कितना हो जाएगा? तीन सौ सेकंड हो जाएगा। क्या पता करना है? क्यू पता करना है। क्या पता करना है? क्यू। और क्यू इज इक्वल टू क्या होता है? आई इंटू टी होता है। क्या होता है? आई इंटू टी होता है। तो 0.8 इंटू कितना हो जाएगा दोस्तों? 300। इसको हम 8 गुणे कितना लिख देंगे बेटा? 30 लिख देंगे। आठ त्रिका चौबीस, दो सौ चालीस कूलाम्ब हो जाएगा। तो बड़ा जबरदस्त प्रश्न था। यहां पर ध्यान से देखिएगा दोस्तों, कहां पर गलती कर देता है बच्चा। वो देखे क्वेश्चनवा में मिनट दिया है और फार्मूलवा में मिनटें ठोक देता है पकड़ के, तो दिक्कत हो जाती है। तो मिनट को सेकंड में बदलिए, ये बात ध्यान से देखिएगा। कुंदन देखो टी बराबर पांच मिनट दिया है और भोले भोले बच्चे जो हैं वो क्या करते हैं, मिनटवे का उठा के ठोक देते हैं, जबकि मिनट नहीं होगा, यहाँ पर सेकंड होगा, क्योंकि तीनों पद्धतियों में समय का मात्रक सेकंड होता है। ये भी आपको याद रखना है। Love you all of you, love you, love you. कोई बात नहीं, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। आपको बताना है एक ग्रेन कितने मिलीग्राम के बराबर होता है। बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। One grain is equal to how many milligram. आपको बताना है कि एक ग्रेन कितने मिलीग्राम के होते हैं। बढ़िया क्वेश्चन है। मिलीग्राम दवा खाते हैं सौ एम जी, पाँच एम जी, साठ एम जी, है ना, तो ये बात आपको याद रखना है। चलिए भैया बढ़िया क्वेश्चन है। एक मिलीग्राम कितने बराबर, एम जी वाली दवा खाते नहीं, पाँच एम जी, सौ एम जी, दो सौ एम जी, ढाई एम, ढाई सौ एम जी, तो एक ग्रेन बराबर कितने मिलीग्राम के होते हैं दोस्तों? तो चौसठ दशमलव आठ मिलीग्राम का होता है। चौसठ दशमलव आठ मिलीग्राम का होता है एक ग्रेन। ये बात आपको याद रखना है बच्चा। ये छोटे छोटे फैक्ट हम इसलिए ले आते ताकि आपको दिक्कत ना होने पाए। चलिए ग्रेन का मतलब होता है दाना, है ना। कहते नहीं अरे भैया बहुत एक दाना हम तुमको नहीं देंगे, चाहे जो हो जाएगा एक दाना नहीं देंगे, है ना। तो एक दाना मतलब एक ग्राम बराबर कितना हो जाएगा, एक मिली, अ, ग्रेन बराबर कितना हो जाएगा, चौसठ दशमलव आठ मिलीग्राम। अगर आप चाहो तो कुछ और बोल सकते हो कि भैया एक दाना बराबर कितना हो सकता है, ये हो सकता है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न क्या कहता, असत्य जोड़ा छाटिए। आपको बताना है कि इसमें कौन सा पेयर जो है वो मिसमैच कर रहा है। बढ़िया क्वेश्चन है। असत्य जोड़ा छाटिए, sort out the false pair. Dobson ozone परत, पास्कल दाब, और मेरे प्यारे दोस्तों पॉइस श्यानता गुणांक, वेबर टेस्ला। आपको बताना है कौन सा गलत है इसमें, कौन सा गलत है इसमें, कौन सा गलत है भैया। तो याद रखिएगा ओजोन लेयर को किससे मापा जाता है, डॉब्सन से। दाब की इकाई क्या है, पास्कल है। पॉइज जो है वो श्यानता गुणांक या विस्कोसिटी कोफिशिएंट का, ये वेबर और टेस्ला ये दोनों अलग है। ये भैया चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता मापी जाती है, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक है। किसका मात्रक है बच्चा, चुंबकीय क्षेत्र या मैग्नेटिक फील्ड का है। और वेबर जो होता है वो मैग्नेटिक फ्लक्स का मात्रक है, मैग्नेटिक फ्लक्स का मात्रक है। ये बात आपको याद रखना, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक है या चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक है, ये बात आपको याद रखना है, नहीं तो बात ये गलत हो जाती है। अब आते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न, असत्य कथन का चयन करिए। बहुत अच्छी बात है भाई साहब, आपको बताना है कि असत्य कथन का चयन करिए। डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, क्रायोमीटर निम्न ताप को मापता है, एटमोमीटर वाष्पीकरण की दर मापता है, कैथेटोमीटर लंबाई मापता है। बढ़िया क्वेश्चन है, सब लोग बताइएगा भाई साहब, सब लोग बताइएगा कैथेटोमीटर क्या है, एटमोमीटर क्या है, क्रायोमीटर। आपको बताना है कौन सा इनकरेक्ट है। चलो राहुल ने कहा सर ये गलत है, वो गलत है, बहुत अच्छा प्रश्न है। चलिए अब क्वेश्चन का लेवल बढ़ा बढ़ा के पढ़ाया जाएगा, हाई हाई क्वेश्चन लेकर आ जाएगा, टफ टफ क्वेश्चन लेकर आया जाएगा। चलिए मेरे प्यारे साथियों, तो आंसर होगा डी भैया। इसलिए कैथेटोमीटर जो होता है वो केवल लंबाई नहीं मापता है बल्कि ऊर्ध्वाधर लंबाई मापता है। क्या बेटा, लॉन्गिट्यूडनल लेंथ मापता है, लॉन्गिट्यूडनल लेंथ जो है मेजर करता है या वर्टिकल लंबाई मापता है, इसलिए ये आंसर गलत हो जाएगा डी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते। अगला प्रश्न देखो, ये वाली चीज एकदम नई ला के दिए हैं गर्मा गर्म, ये वाली चीज हम एकदम नई ला के दिए हैं गर्मा गर्म। ये सुना होगा, ये सुना होगा, ये बट ये नहीं सुना होगा, इसलिए मैंने क्वेश्चन में शामिल कर लिया है। अगला, सही जोड़ा नहीं है।
Correct pair is not. C V Raman प्रकाश के प्रकीर्णन की व्याख्या किया था, हाइजेनबर्ग क्वांटम तकनीकी दिया था, एनरिको फर्मी ने कृत्रिम रेडियो एक्टिव, मैक्स प्लांक ने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट दिया था। आपको बताना इसमें कौन सा मैच नहीं है, कौन सा मैच नहीं है। बहुत जबरदस्त बढ़िया क्वेश्चन है, धन्यवाद सारंग, धन्यवाद भैया सूरज, जितेंद्र, सब लोग जुड़ो, मजा आएगा। ललिता कुमारी, दिलीप यादव, सूरज, सब लोग बताओ भाई साहब, बहुत जबरदस्त प्रश्न है, बहुत जबरदस्त प्रश्न है। तो भैया इसका आंसर डी गलत है। मैक्स प्लांक ने दिया था क्वांटम थ्योरी। क्या दिया था? क्वांटम थ्योरी दिया था। क्या दिया था दोस्तों? क्वांटम थ्योरी दिया था मैक्स प्लांक ने। जबकि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट किसने दिया था? अल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया था। किसने दिया था? अल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया था। तो यह बात आपको याद रखना, डी इज द मिसमैच, बाकी सब सही है। सीवी रमन ने जो है सभी पदार्थों के पारदर्शी होने के लिए जो है प्रकाश के प्रकीर्णन की व्याख्या की। हाइजेनबर्ग ने क्वांटम तकनीकी दिया था, बिल्कुल क्वांटम तकनीकी। और एनरिको फर्मी ने के, जो है आर्टिफिशियल रेडियो एक्टिविटी की खोज की थी। गलत कौन हो गए भैया? चलिए अगला प्रश्न है, आपको मिलाने को दे दिया गया है, जरा मिला डालिए भैया। बढ़िया क्वेश्चन है कि त्वरण का मात्रक क्या होगा, बल का मात्रक क्या होगा, कार्य का मात्रक क्या होगा और आवेश का मात्रक क्या होगा। जरा बताओ बच्चा इसका आंसर क्या होगा। चलिए भाई साहब जल्दी बताओ भैया। चलिए बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, ठीक है। तो मुकेश कुमार आप चेयरमैन हो का जो आप बता दोगे कि ये क्वेश्चन नहीं आएगा? मुकेश कुमार बताओ, आप चेयरमैन हो का कि बता दे वो कि ये क्वेश्चन नहीं आएगा? ठीक है चलिए, पेपर आप ही बनाओगे। चलिए दोस्तों, चलिए खैर कोई बात नहीं है, डिस्टर्बिंग एलिमेंट इधर उधर घूमते रहते हैं। देखो त्वरण या एक्सिलरेशन का मात्रक क्या होता है? न्यूटन मीटर स्क्वायर होता है। और बल का मात्रक क्या होता है बेटा? न्यूटन होता है। क्या होता है? न्यूटन। कार्य का मात्रक जूल होता है और आवेग का मात्रक क्या होता है? न्यूटन सेकंड होता है। देखो अब हमारा बच्चा कहाँ गलत करता है ये देख लीजिएगा। हमारा बच्चा गलत करता है कि आवेग का मात्रक न्यूटन सेकंड होता है, न्यूटन प्रति सेकंड नहीं होता है। क्यों? क्योंकि आवेग बराबर क्या होता है मेरे प्यारे दोस्तों? बल गुणे, बल गुणे समय होता है, बल गुणे समय होता है। तो बल का होगा बच्चा, बल का मात्रक न्यूटन और समय का मात्रक सेकंड होगा। इसलिए इस बात को जरा ध्यान से समझिएगा, है ना, ये बात आपको जरा ध्यान से समझिएगा, इस बात को याद रखना है, ठीक है। तो नए पुराने सारे क्वेश्चन आएंगे, समझ में आया? चलिए भाई साहब ठीक है, चलिए अब आते हैं, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न बहुत ही अच्छा है, जरा इसको बताइएगा।
कि बल के विषय में असत्य कथन छाटिए। Select the false statement about force. Force is a vector quantity. बल एक सदिश राशि है। बल द्रव्यमान और त्वरण का गुणनफल होता है। बल का एसआई मात्रक डाइन है। बल द्रव्यमान पर निर्भर करता है। आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट इसमें गलत है, कौन सा स्टेटमेंट इसमें गलत है भैया, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ कौन सा स्टेटमेंट गलत है। बहुत लोग ए बता रहे, कोई डी बता रहा है, कोई कुछ बता रहा है, कोई कुछ बता रहा है। चलिए भैया, तो इस बात को ध्यान से समझिएगा, है ना। चलिए, इसका आंसर होगा सी भैया, गलत है। बल का एसआई मात्रक डाइन नहीं है, बल्कि बल का एसआई मात्रक क्या है मेरे प्यारे दोस्तों, या फोर्स की एसआई यूनिट जो है वो क्या है बेटा, न्यूटन है या किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। जबकि बल का सीजीएस मात्रक जो है वो क्या है दोस्तों, डाइन है। इस बात को याद रखना है। समझ में आया? तो इस बात को ध्यान से सीखिएगा, ये गलत है। अब बच्चा क्या करता है, एग्जाम हॉल में जल्दी जल्दी पढ़ने के चक्कर में गलत कर देता है। तो इस बात को ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, आराम से बढ़िएगा, ठीक है। चलिए, तो मेरे प्यारे दोस्तों, अब रिजल्ट रेलवे ने गलती की है ना, हमारे बच्चे ने गलती की है ना, बच्चे की किताब ने गलती की है ना, बच्चे के पेन ने गलती की है। किसने गलती किया है? जो बच्चा अनुमान लगाया था उसकी भी गलती नहीं, गलती रेलवे का है। इस तरह से कौन सा रिजल्ट आता है पता नहीं, हमको तो नहीं लगता इस तरह रिजल्ट आता है, कैसे आ गया है, बस समझ में आया, ठीक है। तो अब बहुत लोग कहते हैं सर लेवल बढ़ा दो, अब इतना भी लेवल हम नहीं बढ़ा देंगे कि ओकाजाकी सेगमेंट क्या होता है। भैया इतना टफ करने से कोई फायदा नहीं, क्योंकि आप पीएचडी नहीं कर रहे, आप ग्रुप डी और रेलवे की तैयारी कर रहे हो, सामान्य विज्ञान आता है ना कि टफ आता है। समझ में आ रहा है? समझ में आया? बच्चे ने भी गलती नहीं की है ना हमारे जो है कॉपी किताब ने। न्यूटन कौन सा है कि हम नहीं सिलेक्शन होने देंगे, गलती रेलवे विभाग का है, जो भी है वो आपके सामने है, किसी को कुछ कहने की जरूरत नहीं है। फिर भी हम शिक्षक बंधु सभी अपने बच्चों के साथ में हैं। Love you all of you. चलिए अगला प्रश्न क्या, असत्य कथन छाटिए। आपको बताना है असत्य कथन छाटिए। सेलेक्ट द फॉल्स स्टेटमेंट. संवेग का मात्रक किलोग्राम मीटर पर सेकंड होता है। संवेग एक सदिश राशि है या एक निकाय के लिए संवेग नियत रहता है, एक निकाय के लिए संवेग अलग अलग रहता है। जरा इसका आंसर दो मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत जबरदस्त प्रश्न है, बहुत जबरदस्त प्रश्न है, बहुत। बिल्कुल बिल्कुल पूछिए वंदना, बिल्कुल पूछिए, बिल्कुल बिल्कुल। आपको बताना इसका आंसर क्या होना चाहिए, इसका आंसर क्या होना चाहिए।
इसका आंसर क्या होना चाहिए? बहुत जबरदस्त बच्चा जो आंसर दे रहा है बहुत मस्त आंसर दे रहा है, बहुत अच्छा, कोई बात नहीं। देखिए बहुत जबरदस्त प्रश्न है। एक निकाय के लिए संवेग अलग-अलग नहीं होता है। कोई भी एक सिस्टम है, उस सिस्टम का निकाय सदैव और सदैव नियत रहता है। ये लिख दिया है, एक निकाय के लिए संवेग नियत रहता है, इस बात को याद रखना है। तो statement D is the wrong, गलत आंसर है। समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न क्या कहता है? कहता है किसी ग्रह का पलायन वेग निर्भर करता है। बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। The escape velocity of a planet depends, किसी ग्रह का जो पलायन वेग होता है वो किस पर निर्भर करता है? बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है भैया, जरा इसका आंसर दीजिएगा कि किसी ग्रह का पलायन वेग जो होता है वो किस पर निर्भर करता है। बहुत जबरदस्त प्रश्न है मेरे प्यारे साथियों, इसका आंसर दीजिएगा। जरा देखें कैसे बच्चा लोग इसको पढ़ते हैं, याद करते हैं और समझते हैं। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ भैया, पलायन वेग, पलायन वेग, पलायन वेग किस पर निर्भर करता है? चलिए तो भैया पलायन वेग ग्रह की त्रिज्या और उसके गुरुत्वीय त्वरण पर निर्भर करता है, ग्रह की गति पर निर्भर नहीं करता है और ना ही ग्रह के मास पर निर्भर करता है, बल्कि उसकी त्रिज्या पर और उसके गुरुत्वीय त्वरण पर निर्भर करता है। C is the correct answer. यही पूछा जाता है एग्जाम में कि भैया ग्रह का पलायन वेग उसकी त्रिज्या मतलब उसके आकार पर और उसके गुरुत्वीय त्वरण पर निर्भर करता है, ना तो उसके वेग पर निर्भर करता है, ना उस ग्रह के मास पर निर्भर करता है। अगला प्रश्न है, असत्य कथन को चुनिए, असत्य कथन को चुनिए। आपको बताना है correct, choose the false statement. CGS पद्धति में ऊर्जा का मात्रक अर्ग है, एमकेएस पद्धति में ऊर्जा का मात्रक जूल है। एक किलोवाट घंटा बराबर होता है three point six into ten the power six joule, एक हार्स पावर बराबर होता है सात सौ नब्बे वाट। आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट इसमें गलत है, which of the following statement is wrong. आपको बताना है, एकदम झमाझम प्रश्न पूछा जाता है भैया इसे। आपको बताना है कि कौन सा इसमें गलत है भैया। बहुत लोग अभी कह रहे हैं सर सी, कई लोग कह रहे हैं सर बी। क्या बात है भाई साहब, बहुत गलत बात है। तो आंसर कौन सा गलत है? ये एक हॉर्स पावर बराबर कितना होता है? सात सौ छियालीस वॉट होता है, सात सौ छियालीस वॉट होता है। तो ये बात आपको याद रखना है, ठीक है। तो याद रख लीजिएगा कि सीजीएस पद्धति में ऊर्जा का मात्रक अर्ग होता है, जबकि एमकेएस पद्धति में ऊर्जा का मात्रक जूल होता है, और एक जूल बराबर कितना होता है? टेन दी पावर सेवन अर्ग होता है। ये भी आपको याद रखना है। और एक किलोवाट घंटा बराबर कितना होता है? Three point six into ten the power six joule होता है। तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगला प्रश्न क्या कहता है, बहुत जबरदस्त प्रश्न है। कह रहा है कि यूरेनियम बानबे दो सौ अड़तीस परमाणु के एक अल्फा कण का उत्सर्जन होने पर परमाणु बदल जाता है। तो कह रहा है कि अगर यूरेनियम से एक अल्फा कण निकल जाए, मान लीजिए कि ये यूरेनियम है बानबे और दो सौ अड़तीस है, और इससे अगर एक अल्फा कण निकल जाए तो यह परमाणु अब किसमें बदल जाएगा, यह परमाणु अब किसमें बदल जाएगा, जरा आंसर दो बच्चा, बढ़िया कुछ। और आपको पता है जब अल्फा कण निकलता है तो उसके एटॉमिक नंबर में दो की कमी और उसके एटॉमिक वेट में चार की कमी आ जाएगी, मतलब नब्बे और दो सौ चौंतीस। ये किसका है बच्चा? थोरियम का है। किसका है? थोरियम का है। और आपको पता होगा थोरियम का अयस्क क्या है बच्चा? मोनाजाइट है। थोरियम का अयस्क क्या है? मोनाजाइट है। इस बात को याद रखना है। तो बढ़िया क्वेश्चन था, कुछ थोड़ा मोड़ा निकाला जाता है, घटाया जाता है, बढ़ाया जाता है, इस पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत का प्रथम परमाणु अनुसंधान रिएक्टर कौन सा है? India the first nuclear research reactor, Apsara, Cyrus, Dhruv या ध्रुव सेकंड। आपको बताना है भारत का पहला, भारत का पहला, चलिए पूरी केमिस्ट्री का मैराथन होगा कल, कल पूरी केमिस्ट्री का चार घंटे का मैराथन जबरदस्त चलेगा, ढाई सौ क्वेश्चन का, सभी लोग जुड़िएगा। आपको बताना है अप्सरा, साइरस, ध्रुव या, चलिए तो कौन सा बेटा? अप्सरा है। साल कौन सा था? उन्नीस सौ छप्पन में पहला परमाणु रिएक्टर भारत का बनाया गया, कौन सा? अप्सरा बनाया गया। अगला प्रश्न है, सौर ऊर्जा के विषय में असत्य कथन चुनिए भाई साहब। आपको बताना है कि select the false statement about solar energy. कृत्रिम उपग्रह का ऊर्जा का स्रोत है, सौर ऊर्जा नाभिकीय संलयन से बनती है, सोलर सेल जो है सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलती है, उपरोक्त सभी। बढ़िया क्वेश्चन है, इस स्टेटमेंट का क्या सही होगा? सौर ऊर्जा के विषय में असत्य कथन का जो है चयन कीजिए। चलो भाई साहब, ये उपरोक्त सभी सत्य होना चाहिए, सॉरी कोई नहीं, ये सही है। अब बताइए, चलिए भैया, अब इसका आंसर डी होगा। इसका आंसर थोड़ा भाषा लिखने में, चलिए आप चलिए, उपरोक्त तो कोई नहीं, सभी सही है भैया, ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है। तो भैया नन ऑफ एबव, कोई नहीं, D is the incorrect answer, सभी सही है, ये बात आपको याद रखना है, ठीक है, सभी सही है। मतलब अगर कहा जाए सौर ऊर्जा के विषय में तो वाकई अगर हम लोग उपग्रह की बात करेंगे तो उसके लिए भी ऊर्जा कौन सा है? सोलर एनर्जी। सोलर एनर्जी नाभिकीय संलयन से बनती है, मतलब हाइड्रोजन हाइड्रोजन मिलता है तो हीलियम का निर्माण करता है, और सोलर सेल जो होता है वो सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, ये भी बात सही है। तो D is the इनकरेक्ट, मतलब डी इज द करेक्ट. यही वाला जो है उपरोक्त कोई नहीं, सब सत्य है। समझ में आया? अगला प्रश्न क्या है? भारत का आइंस्टीन किसे कहा जाता है? ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Who is as Einstein of India? आपको बताना है भारत का आइंस्टीन किसे कहा जाता है। भारत का आइंस्टीन किसे कहा जाता है? बढ़िया क्वेश्चन है। पहला है अरस्तु है, दूसरे ब्रह्मगुप्त हैं, तीसरा कालिदास हैं। बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत जबरदस्त प्रश्न है, बहुत अच्छा। आपको बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। तो भारत का आइंस्टीन बौद्ध भिक्षु नागार्जुन को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? बौद्ध भिक्षु नागार्जुन। आइंस्टीन ने क्या दिया था? थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी या सापेक्षता का सिद्धांत दिया था। सापेक्षता का सिद्धांत दिया था। मतलब इनको हम लोग किससे कंपेयर करते हैं? नियतवाद से करते हैं, जो बौद्ध भिक्षु किसने दिया था? नागार्जुन ने दिया था। अब ब्रह्मगुप्त की बात करेंगे तो ब्रह्मगुप्त को भारत का न्यूटन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भारत का न्यूटन कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इन्होंने ही सबसे पहले बताया था कि पृथ्वी के अंदर एक ऐसा फोर्स पाया जाता है जो सभी वस्तुओं को अपनी ओर क्या करता है? अट्रैक्ट करता है। ऐसा किसने बोला? ब्रह्मगुप्त ने। महाकवि कालिदास को क्या बोला जाता है? भारत का शेक्सपियर कहा जाता है। भारत का शेक्सपियर कहा जाता है। ये बात आपको याद रखना है, भारत का शेक्सपियर कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न क्या है? कह रहा है कि कैप्सूल की खोल किससे बनी होती है? बहुत जबरदस्त प्रश्न है, जबरदस्त प्रश्न है। आपको बताना है जो हम लोग दवा खाते हैं कैप्सूल वाली, वो खोल किससे बनी होती है? जेल से, जिलेटिन से, रियॉन से या कार्बोहाइड्रेट से? जबरदस्त प्रश्न है भैया, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। आपको बताना है कैप्सूल की जो खोल होती है वो किससे बनी होती है? जेल से बनी होती है, जिलेटिन से बनी होती है, रियॉन से बनी होती है या कार्बोहाइड्रेट से बनी होती है? जल्दी बताओ भैया। तो जिलेटिन से बनी होती है। किससे बनी होती है? जिलेटिन से बनी। तो B is the correct answer. और आपको बहुत अच्छे से पता होगा जिलेटिन क्या है, एक तरह का देखेंगे तो प्रोटीन है, कुछ वसा की मात्रा होती है। समझ में आया? चलिए अगला है, अधवा आधुनिक अनुवांशिकी के पिता किसे कहा जाता है? फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स। बताओ भैया, आधुनिक अनुवांशिकी के पिता किसे कहा जाता है? बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। समझ में आए मेरे प्यारे साथियों? आपको बताना है कि किसे कहा जाता है आधुनिक अनुवांशिकी के पिता। ग्रेगर जॉन मेंडल को कहा जाता है, टी एच मॉर्गन को कहा जाता है, या कैरोलस लीनियस को कहा जाता है, या विलियम रॉक्सबर्ग को कहा जाता है। एकदम धमाकेदार प्रश्न है भैया। तो अब मैं आपको बता दूं, टी एच मॉर्गन को कहा जाता है। तो इनको कहा जाता है फादर ऑफ जेनेटिक्स। इनको क्या बोला जाता है? फादर ऑफ जेनेटिक्स बोला जाता है।
इनको फादर ऑफ जेनेटिक्स या अनुवांशिकी के पिता, इनको फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स बोला जाता है, फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स बोला जाता है इनको। और कैरोलस लीनियस को क्या बोला जाता है? फादर ऑफ मॉडर्न बॉटनी कहा जाता है, फादर ऑफ मॉडर्न बॉटनी कहा जाता है, या अनुवांशिक, सॉरी आधुनिक वनस्पति विज्ञान का पिता कहा जाता है। और इन्हीं को क्या बोला जाता है मेरे प्यारे दोस्तों? वर्गीकरण विज्ञान का जनक कहा जाता है या फादर ऑफ टेक्सोनॉमी कहा जाता है। इन्हीं को बोला जाता है बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर का पिता भी कहा जाता है। तो ये बात याद रखिएगा। विलियम रॉक्सबर्ग को फादर ऑफ इंडियन बॉटनी कहा जाता है, फादर ऑफ इंडियन बॉटनी कहा जाता है, ये बात आपको याद रखना। और इनका संबंध उत्तराखंड के देहरादून से है, इस बात को भी ध्यान से समझिएगा। देखो ये क्वेश्चन पूछता है बच्चा, इतना इमेजिनेशन नहीं कर पाता है, क्यों? क्योंकि विलियम रॉक्सबर्ग जैसे वो भारत का नाम लेता है तो हम लोग के दिमाग में पता नहीं कमला प्रसाद, सुप्रसाद, है ना, फलाना फलाना नाम चला जाता है। ये रॉक्सबर्ग जो है वो इंडियन ही थे, मतलब जब भारत आज़ाद नहीं हुआ था उससे पहले ये बॉटनी पर काम करते थे। कहाँ पर रहकर? तो आपके देहरादून में रहकर। चलिए दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इलेक्ट्रॉन वहन करता है, इलेक्ट्रॉन कैरीज चार्ज, एक निगेटिव ऋणावेश, दूसरा आपका है एक यूनिट जो है, एक यूनिट जो है ऋणावेश या एक यूनिट धनावेश, दो यूनिट ऋणावेश या दो यूनिट। तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है, चलो इस पर समरी डाल देते हैं एक बार। अगर हम लोग बात करें एटम की बात करें या परमाणु की बात करेंगे तो परमाणु में सेंटर में जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियस या नाभिक बोलते हैं, और नाभिक में प्रोटॉन पाया जाता है और क्या पाया जाता है? न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन जो होता है वो रिवॉल्व करता है अराउंड द न्यूक्लियस और इस पर निगेटिव चार्ज होता है, सिंगल निगेटिव चार्ज होता है, इस बात को याद रखिएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अगला, इन सभी में से कौन सा परिवर्तन रासायनिक परिवर्तन है? जल का बर्फ में बदलना, अल्कोहल का वाष्पीकरण होना, लोहे पर जंग लगना या खाना पकाना। ये बढ़िया क्वेश्चन है, बताओ भाई साहब कौन इसका आंसर सही है। चलिए कौन सा रासायनिक परिवर्तन है, जल्दी बताओ इसमें। बहुत बढ़िया, चलिए तो देखिए इसमें बल्ब जो है पहला दूसरा ये दोनों सही है स्टेटमेंट, ये दोनों सही है। जिन्होंने भी लगाया होगा ये थोड़ा सा सेट ना कर पाए, है ना, तो ये दोनों सही है। लोहे का जंग लगना भी रासायनिक परिवर्तन है और खाना पकाना भी क्या है, रासायनिक परिवर्तन है। क्योंकि खाना पकाते फॉर एग्जांपल सब्जी बनाते हैं तो सब्जी मुलायम हो जाती है। सब्जी मुलायम इसलिए नहीं होती है कि आप खा लीजिए, बल्कि उनके मॉलिक्यूल्स के बीच का बॉन्ड ब्रेक हो जाता है due to given the heat. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। मछली एक प्रथम श्रेणी का, मछली में एक प्रथम श्रेणी का प्रोटीन होता है क्योंकि उसमें पाया जाता है। तो जो मछली वाला जो प्रोटीन होता है एक अच्छी प्रोटीन मानी जाती है। क्यों मानी जाती है ये आपको बताना है। चलिए बहुत अच्छे प्रश्न है ये। आपको बताना है कि मछली में जो प्रोटीन पाया जाता है फेसिन प्रोटीन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? फेसिन। हमने आपको याद भी दिलाया था, फा से फेसिन और फा से फिश, ये भी याद करवा दिया था। तो मछली में फेसिन प्रोटीन पाया जाता है और फेसिन प्रोटीन एक अच्छी प्रोटीन मानी जाती है। क्यों मानी जाती है? क्योंकि इनमें जितने भी इसेंशियल अमीनो एसिड होते हैं वो मिल जाते हैं। हमने आपको बताया था, बहुत बार पढ़ाया कि हमारे बॉडी में तकरीबन अगर देखा जाए तो 20 टाइप्स अमीनो एसिड होते हैं, जिनमें से 20, 20 में से अगर देखेंगे तो 10 इसेंशियल होता है और 10 नॉन इसेंशियल होता है। इसेंशियल अमीनो एसिड्स उनको बोलते हैं जिनकी रिक्वायरमेंट हमारे बॉडी को होती है और उसको हम बाहर से भोजन के रूप में लेते ही लेते हैं, मतलब लेना ही पड़ता है। अगर नहीं लोगे तो उसका निर्माण हमारी बॉडी खुद नहीं कर सकती है। और ये सारे जो दसों टाइप के इसेंशियल अमीनो एसिड हैं वो किसमें पाए जाते हैं? मछली के फेसिन प्रोटीन में मिल जाते हैं। अगला है, अगला प्रश्न बहुत अच्छा है। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस भारी धातु की विषाक्तता यकृत सिरोसिस पैदा कर सकती है? बहुत जबरदस्त प्रश्न है। आपको बताना है कि किसका इन्फेक्शन या किसकी विषाक्तता या किसकी टॉक्सिसिटी अगर आपके बॉडी में हो जाए तो लीवर सिरोसिस नाम की एक बीमारी हो जाती है। लीवर सिरोसिस मोस्टली जो होता है वो जो दारू शराब पीते हैं उन्हीं को होता है, क्योंकि सेल डिके होने लगता है। लेकिन भगवान का करिश्मा, अगर 80% लीवर डैमेज हो जाएगा तो हाई पावर ऑफ रीजनरेशन की वजह से 20% से ही न्यू लीवर बन जाएगा, एक नया लीवर बन जाता है। फिर भी बताइए कि कॉपर, लेड, मरकरी या जिंक किसकी वजह से लीवर सिरोसिस नाम की बीमारी हो सकती है भैया? तो आपका कॉपर है। क्या है? कॉपर है, इस बात को याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। किस रोग से रक्षा करने के लिए शिशुओं को डीपीटी का टीका लगवाया जाता है? ये बहुत जबरदस्त प्रश्न है, ये हर एग्जाम में पूछा जाता है। डीपीटी, डीपीटी याद रखिएगा, इसके नाम में ही छिपा हुआ है। डी का मतलब होता है डिप्थीरिया, पी का मतलब होता है पर्ट्यूसिस, टी का मतलब होता है टीटेनस। तो लिखा होगा यहां पर रोहनी किसको बोलते हैं, ये तो बड़े टेंशन वाली बात। चलिए तो याद रखिएगा मेरे प्यारे दोस्तों कि रोहिणी बोलते होंगे डिप्थीरिया को बोलते होंगे। चलिए बाकी पर्ट्यूसिस काली खांसी को और टिटनेस जो बोलते हैं वो तो आपको पता ही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। मतलब डिप्थीरिया के लिए लगता है, पर्ट्यूसिस के लिए लगता है, पर्ट्यूसिस का वूपिंग कफ या काली खांसी बोलते हैं, और टी मतलब टिटनेस। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यहां पर है, वो आपको समझना है कि ये तीनों डिजीज बैक्टीरियल डिजीज है, मतलब ये तीनों रोग जीवाणु से होने वाला रोग है। इसका मतलब ये जो है दवा ये मेरे प्यारे साथी काम नहीं करेगी किसी भी वायरल डिजीज के लिए। वो बात अलग है कि एंटी मलेरियल दवा कोरोना में काम कर रही थी तो उसका कॉन्सेप्ट अलग था, इसका कॉन्सेप्ट अलग था। समझ में आया दोस्तों? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। विषाणु में निम्नलिखित में से कौन सी एक विशेषता नहीं है? बहुत धमाकेदार प्रश्न है और हर बच्चा गलत कर देता है। आपको बताना है वायरसेस के बारे में। वायरस के बारे में यह बताइएगा कि क्या एक ऐसी खासियत है, डीएनए और आरएनए की मौजूदगी होती है, डीएनए या आरएनए की मौजूदगी होती है, परपोषी कोशिकाओं के भीतर प्रजनन करते हैं, स्वभाव से पूरी तरह परजीवी होते हैं, या कोशिका भित्ति की मौजूदगी होती है। चलो भैया, बहुत लोग कह रहे सर ए आंसर होगा, बहुत लोग कह रहे सर डी आंसर होगा। चलिए रोहनी बोलते हैं डिप्थीरिया को। चलिए भाई साहब, तो इसका आंसर जिन्होंने डी दिया वही बात सही है। देखो कोशिका भित्ति केवल और केवल प्लांट्स में पाया जाता है और किसमें पाया जाता है? फंगाई में पाया जाता है। किसमें मेरे प्यारे दोस्तों? या कवक या फंगाई में पाया जाता है। प्लांट्स का जो सेल वॉल होता है वो सेलुलोज का बना होता है और मेरे प्यारे दोस्तों ये काइटिन का बना होता है इनका सेल वॉल। तो कोशिका भित्ति इसमें नहीं पाई जाती है, ये बात आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, ग्रीन हाउस गैस यथा नाइट्रस ऑक्साइड तथा मीथेन पैदा करने की सबसे अधिक संभावना निम्नलिखित में से किस जीव से की जा सकती है? बढ़िया क्वेश्चन है। आपको बताना है कि ग्रीन हाउस गैस, अ, गैसों तथा नाइट्रस ऑक्साइड तथा मीथेन पैदा करने की सबसे अधिक संभावना निम्नलिखित में से किससे की जा सकती है? पहला है कवक, केचुआ, जीवाणु या हरे पौधे। बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, बताओ बच्चे लोग, सब लोग आंसर डी आंसर दे, हरे पौधे देंगे मैं तेरी की। चलिए, तो बैक्टीरिया होता है, मेथोजेनिक बैक्टीरिया होता होगा, आपने नाम सुना ही होगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो इसका आंसर क्या होगा? बैक्टीरिया होगा। चलिए दोस्तों, यही नहीं, अगर हम फर्मेंटेशन की बात करें, बायोगैस की बात करें या गोबर गैस की बात करें, तो उसमें भी मीथेन गैस जनरेट करने के लिए कौन उत्तरदायी है? तो आपका बैक्टीरिया उत्तरदायी। अगला प्रश्न क्या कहता है? अगला है, श्वसन कैसी प्रक्रिया मानी जाती है? एकदम दिखने में हलवा सवाल है लेकिन बहुत गहराई तक पढ़ना पड़ता है। जरा आंसर दीजिएगा कि श्वसन कैसी प्रक्रिया मानी जाती है। What is the consider the process of respiration? आपको बताना है श्वसन कैसी क्रिया है। पहला है संश्लेषणात्मक प्रक्रिया, सिंथेटिक प्रोसेस है, अपचयी क्रिया है, कैटाबोलिक है, आरोही प्रक्रिया असेंडिंग है, या तनुकरण प्रक्रिया डाइल्यूशन प्रोसेस है। बहुत जबरदस्त प्रश्न है ये, बहुत पूछा जाता है एग्जाम में। चलिए, तो ये क्या होगा? अपचयी अभिक्रिया। अब अपचयी अभिक्रिया को याद करने का तरीका जान लीजिए, कैटाबोलिक प्रोसेस। क्या है बेटा? कैटाबोलिक प्रोसेस। कैटा का मतलब होता है कट, तो जो चीज टूटती है या कट होती है उसको कैटाबोलिक प्रोसेस कहा जाता है। और आपको बहुत अच्छे से पता है मेरे प्यारे साथी कि ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन होता है। किसका? ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन होता है in the presence of oxygen, और किसका फॉर्मेशन होता है? एटीपी का फॉर्मेशन होता है। तो ये बात आपको याद रखना। ऐसे पूछता है फोटोसिंथेसिस कैसी प्रोसेस, तो एनाबोलिक प्रोसेस है। फिर पूछता है डाइजेशन कैसा प्रोसेस है, तो भी आप क्या बताओगे दोस्तों? डाइजेशन भी एक कैटाबोलिक प्रोसेस है। ओके, तो ये 25 क्वेश्चन का सिलसिला चल रहा था। कॉम्बो बैच के बारे में आप देख सकते हैं पीछे लगा हुआ है, सभी लोग ज्वाइन करिए। जो जो बच्चा लेखपाल का फॉर्म भरे है या जो भी बच्चा यूपी कांस्टेबल का फॉर्म भर रहा है, सब लोग जरूर दीजिए बेटा, ठीक है। तो 25 क्वेश्चन जबरदस्त आएंगे, कल इससे बड़ा लेवल आएगा, कल तो क्वेश्चन हिला नहीं पाओगे। हाँ, एक बात और बता दे जाते जाते आप लोग को कि कल, कल बोले तो 16 जनवरी, कल मतलब 16 जनवरी, 16 जनवरी शाम को भैया, शाम बोले तो 6 बजे से लेकर 10 बजे तक, 6 से 10 बजे तक केमिस्ट्री के 250 क्वेश्चन का जबरदस्त डिस्कशन होगा। ये बात आपको याद रखना है कि केमिस्ट्री का, केमिस्ट्री का सारे क्वेश्चन होंगे, केमिस्ट्री के एप्लीकेबल होंगे, न्यूमेरिकल होंगे, कॉन्सेप्चुअल होंगे, और यहाँ तक कि केमिकल रिएक्शन से भी रिलेटेड होंगे। फिजिकल केमिस्ट्री के भी क्वेश्चन आएंगे, चाहे अल्फा हो, चाहे बीटा हो, चाहे गामा हो, सब कुछ इसमें शामिल किया गया है। सब लोग जरूर आइएगा इसमें, इस सेशन को कामयाब बनाइएगा। कोई हमको इसका रोना नहीं रोएगा कि डेटा खत्म हो गया है हमारा, है ना। तो रील मत देखिएगा कल, ठीक है। कल आप लोग इस डेटे को बचा के रखिएगा, शाम को केमिस्ट्री वाले सेशन में आइएगा, जबरदस्त सेशन चलेगा, आने वाला है कल, बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। तो सब लोग आएंगे, एक बार करिए यस सर मैं बहुत, सब लोग बताइए आएंगे कल कि नहीं आएंगे, सब लोग बताइए। कल का सेशन कामयाब बनाना है, जबरदस्त तैयारी करनी है एकदम। ग्रुप डी और सीबीटी टू के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक एक टॉपिक से दस दस क्वेश्चन, बारह बारह क्वेश्चन बनाया गया है, तो इसके लिए जरूर आइएगा भाई साहब, ठीक है। तो love you all of you. जो बात बीत गई उस पर सोचा नहीं करते हैं, लेकिन जो आने वाली उसको छोड़ा नहीं करते हैं। तो भाई साहब सीबीटी टू, सीबीटी वन में जो भी रहा आपके लिए, उन गमों को भुलाकर सरकार की गलतियों को अब क्या किया जाए, आपकी कोई गलती नहीं, पॉजिटिव होइए, तैयारी करिए भाई साहब। Love you all of you, bye bye, good night.